Hello my beautiful YouTube family तो आप लोग कैसे हैं? उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे। मैं भी माशाल्लाह से बहुत ही अच्छी हूँ। तो दिन की शुरुआत मेरी हो गई है। आज आपकी आप ही एक नए व्लॉग के साथ फिर से हाजिर हो गई है। तो आज का जो टॉपिक है, आज का जो व्लॉग है, इससे पहले वाली वीडियो में मैंने आप लोगों से शेयर की थी एक बात, तो वही वीडियो आज का जो व्लॉग है उसी पर्पस पे है। तो देखिए, मेरा एक जो है सपना पूरा होने जा रहा है, जो मैं पाँच सालों से वेट कर रही थी। मेरे लिए तो वो एक सपना ही जैसा है, क्योंकि मैं काफ़ी सालों से वेट कर रही थी, तो अब जा कर के फाइनली वो काम हो रहा है। तो अभी देख सकते हैं मेरे घर में पूरा वाइट वॉश हो रखा है, मतलब कलर अभी कुछ भी नहीं है, बस वाइट कलर का पूरा घर हो रखा है। पूरे घर में पेंट जो है वाइट कलर का हो रखा है। तो अब जा कर के फाइनली इसको कलर करवाने का वक्त आ गया। मैं पाँच सालों से रट रही थी, लेकिन कैसे पाँच साल बीत गए पता भी नहीं चला। तो फाइनली वो टाइम आ गया है, तो अब पूरे घर का रिनोवेशन होगा। तो इसीलिए मैं पूरे घर को खाली कर रही हूँ। तो यही मेरी बहुत सालों से ख्वाहिश थी कि मेरा घर भी रिनोवेशन हो जाए, पूरा पेंट वगैरह हो जाए, ताकि जो अभी घर है, अभी तो वैसे भी घर अभी भी बहुत प्यारा लगता है, लेकिन पेंट वगैरह और अच्छे से हो जाएगा, रिनोवेशन हो जाएगा, तो और भी बहुत खूबसूरत घर मेरा लगने लगेगा। तो इसीलिए तो काम अब लगना शुरू हो गया है, तो इसीलिए मैं फटाफट सब रूम को खाली कर रही हूँ। और पहले मैं एक एक रूम करके खाली करूँगी ताकि मेरे लिए आसानी हो, नहीं तो एक बार सब कर दूँगी तो बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। तो मैंने एक रूम खाली कर दिया, अभी लेबर्स लोग आते ही होंगे। तो अभी सुबह के आठ बज रहे, फटाफट पहले मैंने रूम खाली करके एक रूम में सारा सामान शिफ्ट कर दिया है। और इधर मेरे हस्बैंड अपना काम कर रहे हैं, और इधर मैंने इसी रूम में ही, मेरे हस्बैंड जिस रूम में काम करते हैं उसी रूम में मैंने सारा सामान एक रूम का शिफ्ट कर दिया है। तो देख सकते हैं पूरा एक रूम बिल्कुल खाली हो गया है। अभी लेबर्स लोग आते ही होंगे, उन्होंने कॉल किया था कि पहले रूम खाली कर दीजिए ताकि मैं अपना काम कर सकूँ। तो चलिए अब चलते हैं नाश्ता वगैरह बनाने के लिए, भूख जोरों की लग गई है। तो जी मैं किचन में आ गई हूँ। तो आज का जो रेसिपी है बहुत ही हेल्दी होने वाली है, बट बहुत ही इजी रेसिपी होगी। तो चलिए आज मैं पालक ले आई हूँ, मेरे हस्बैंड सुबह सुबह ले आए थे पालक उठा करके। तो आप ये ना समझे कि पालक आलू की रेसिपी मैं बनाऊँगी, मतलब सब्जी वगैरह बनाऊँगी, तो नहीं, मैं पालक की एक बहुत ही हेल्दी रेसिपी बनाऊंगी जो कि आप अपने किड्स वगैरह बच्चों को और ख़ुद भी खा सकते हैं, बहुत ही हेल्दी होती है। तो पहले हम पालक को फटाफट काट लेंगे। और ये आलू जो है, तो आलू की भी एक रेसिपी मैं आप लोगों से शेयर करूँगी, आलू की सब्ज़ी मैं कैसे ज़्यादातर बनाती हूँ। तो पहले मैं पालक को काट करके करके अलग कर देती हूँ ताकि मुझे आसानी होता है इसे साफ़ करने में।
जड़ों को काट।
नहीं तो क्या होता है ना कि एक साथ खोल लो तो बहुत ही मुश्किल हो जाती है, सब उलझ जाता है, फिर साफ़ करने में बहुत प्रॉब्लम होती है। तो मैं हमेशा इसी तरह से कट करती हूँ। तो मैंने इनके जड़ को पहले काट दिया और थोड़ा थोड़ा करके ऐसे निकालूंगी, और जो भी इसमें एक्स्ट्रा वगैरह गंदगी होगी या जो भी होंगे तो उन सबको मैं साफ़ कर दूंगी फटाफट। आप लोग किस तरह से पालक साफ़ करते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
और यहाँ मैंने पालक वगैरह साफ़ कर दिया था तो मैं फटाफट आलू को भी साथ में लगे हाथ छील लूँगी। तो आज की जो रेसिपी है बहुत ही हेल्दी होने वाली है, आप लोग ज़रूर ट्राई करके देखिएगा।
मेरी बेटी बहुत मुझे तंग कर रही है, मेरे पीछे ही खड़ी है, बार बार तंग कर रही है। पता नहीं छोटे बच्चे होते हैं तो पता नहीं क्या बोलते हैं, समझ में तो कुछ आता ही नहीं है, लेकिन उसके जूते खुल गए थे तो बार बार बोल रही थी मम्मा जूते पहना दो, जूते पहना दो। छोटे बच्चे का तो मतलब समझ में ही नहीं आता कि वो क्या बोल रहे हैं, लेकिन माँ हूँ मैं तो थोड़ा बहुत समझ भी जाती हूँ, बाकी लोग तो और कोई कुछ नहीं समझ पाते ये क्या बोलती रहती है। तो देखिए यहाँ पे मैंने गैस पे पानी चढ़ा लिया था और पानी काफ़ी अच्छे से गर्म हो गया था, तो इसमें हम सारे पालक को ऐड कर देंगे और थोड़ी देर इसको पकने देंगे। एक से दो मिनट काफ़ी है, सफिशिएंट है एक से दो मिनट। और इन सबको ऐसे से दबा करके अच्छे से इनको पकने देंगे। थोड़ा देर के लिए इसको ढक देंगे ना तो ये काफ़ी अच्छे से इस कुक हो जाएगा। एक से दो मिनट बस इसे लगेंगे पकने में, इसमें कुछ भी नहीं करना, बस सादा पानी। इसमें एक बॉयल आ गया है, ये बहुत अच्छे से कुक हो गया, इसको ज़्यादा बिल्कुल भी ना पकाएं। अब मैं इसको निकाल लूँगी और गैस को बंद कर लेंगे। देखिए पानी उतना ही डालिएगा, ज़्यादा पानी बिल्कुल भी नहीं इसमें ऐड करिएगा, नहीं तो पानी वेस्ट हो जाएगा। और ये बहुत ही हेल्दी पानी है, इसको फेंकना बिल्कुल भी नहीं है। आप इसको किसी भी काम में यूज़ कर सकते हैं, जैसे सब्जी वगैरह बनाते हैं, सालन वगैरह बनाते हैं तो उसमें ये पानी डाल सकते हैं, या फिर चावल बना रहे हैं तो उसमें भी पानी यूज़ कर सकते हैं, या दाल वगैरह बना रहे हैं तो उसमें भी ये पानी डाल सकते हैं। बहुत ही हेल्दी पानी होता है, तो इसीलिए मैं बोल रही हूँ कम क्वांटिटी में पानी ऐड करिएगा, ज़्यादा बिल्कुल भी ना डालें। तो चलिए मैंने सारे पालक को निकाल दिया है, देख सकते हैं पानी इतना निकला है। तो मैं इसको वेस्ट नहीं करूँगी, अब मुझे इस दाल बनाना है तो मैं इसको उसी में यूज़ कर लूँगी। तो हम इसको साइड में रख देते हैं। तो अब चलते हैं, पालक को मैंने रख दिया साइड में ठंडा होने के लिए, तो क्योंकि ये काफ़ी गर्म है, अभी मिक्सी बिल्कुल भी इस नहीं चलाएंगे, तो इसे ठंडा होने देते हैं। तब तक मैं आप लोगों से दूसरी रेसिपी शेयर कर लेती हूँ आलू की। तो यहाँ मैंने कढ़ाई चढ़ा लिया है और कढ़ाई में मैंने सरसों तेल डाला है, आप कोई सा भी तेल यूज़ कर सकते हैं। तो मुझे थोड़ा कम लग रहा था तो मैंने एक चम्मच और तेल डाल दिया है। अभी तेल को काफ़ी अच्छे से हीट होने दीजिएगा, प्रॉपर गर्म हो जानी चाहिए। तो दिन सुबह की शुरुआत मेरी कुछ इसी तरह से होती रहती है। मॉर्निंग का रूटीन बहुत भागम भाग हो जाता है। तो I hope आप लोग का भी ऐसा ही होता होगा, मेरा तो ऐसे ही चलते रहता है, रोज़ का रूटीन है। तो यहाँ पे मैंने मस्टर्ड सीड डाल दिए, सरसों मैंने डाल दिया, इन सबको थोड़ा ब्राउन होने देंगे। आज की जो ये आलू की जो रेसिपी है ना बहुत ही इजी होने वाली है, लेकिन ट्रस्ट मी आप लोग एक बार इस तरह से बना के ट्राई करिएगा, बहुत ही टेस्टी बनती है, बहुत ही टेस्टी बनती है। तो यहाँ जो सरसों है ना वो गोल्डन ब्राउन हो गया। अब मैं इसमें सारे आलू को ऐड करके और इन सबको थोड़ी देर के फ्राई होने दूंगी, एक से दो मिनट के लिए गोल्डन ब्राउन होने तक इन सबको भून लेंगे।
तो देखिए मेरा जो पेंट कराने का रीज़न है, इसके पीछे कोई बहुत बड़ा रीज़न नहीं, अचानक से ही प्लान बन गया तो घर में पेंट का काम लगना शुरू हो गया। बल्कि मैं काफ़ी दिनों से बोल रही थी आंटी को कि करवा दीजिए करवा दीजिए, बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, पूरे घर में वाइट वाइट कलर का हो रखा था, तो मुझे बिल्कुल भी कोई चीज़ भी ना डेकोरेट करने का एकदम से मन नहीं करता था। बहुत ही अच्छी अच्छी चीज़ें मैंने रखी हुई थी डेकोरेशन के लिए, मेरी शादी वगैरह में या फिर मेरे एनिवर्सरी में बहुत चीज़ मुझे अच्छे अच्छे डेकोरेशन के लिए सारा सामान मिला था, तो मैं ऐसे ही पैक करके सबको रखी थी क्योंकि मुझे अच्छा ही नहीं लगता था, पूरे घर में वाइट वाइट था और ढंग से भी पेंट नहीं हो रखी थी, तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। एक दो सामान मैंने लगाया भी था डेकोरेशन के लिए, तो मेरे हस्बैंड बार बार बोलते थे अच्छा नहीं लग रहा है हटा दो, अच्छा नहीं लग रहा है हटा दो, तो मैंने उसको उठा करके रख देती थी। और गुस्सा भी बहुत आता था कि मेरा दिल करता है कि मैं थोड़ा घर को अच्छे से और सजाऊँ संवारूँ, बट पेंट वगैरह नहीं हुआ था ना, तो इसीलिए मैं ऐसे ही छोड़ देती थी। बट फाइनली मेरे दिल की ख्वाहिश थी कि ये पेंट पूरे घर को अच्छे से पेंट वगैरह हो जाए, रिनोवेशन हो जाए, तो मैं अच्छी अच्छी चीज़ें लगाऊंगी घर में, अच्छी अच्छी मतलब सजाऊंगी, क्योंकि डेकोरेशन करने का, घर सजाने संवारने का हर औरतों का शौक़ होता है, आप लोग को भी होगा, मुझे भी बहुत ज़्यादा है, तो इसीलिए अब तो काम लगना शुरू हो गया है। तो देखिए ब्लॉग जो मेरी है ना थोड़ा सा लेट हो सकता है मतलब डालने में, या फिर गैपिंग भी हो सकती है, उसके लिए मैं माजरत चाहूँगी क्योंकि घर में काफ़ी काम हो रखा है और घर में ज़्यादा लोग हैं भी नहीं कि मेरी हेल्प कर सकेंगे, तो इसलिए थोड़ा सा ब्लॉग आने में टाइम लग सकता है। तो चलिए देखिए आप लोगों ने देख लिया कि मैंने आलू की सब्ज़ी कैसे ही बनाई, बहुत ही इजी था, बस वो मसाला वगैरह फ्राई करके टमाटर डाल दिया, पानी डाल करके इसे थोड़ी देर पकने देंगे, बहुत ही इजी है। तो यहाँ देखिए उधर मैंने सब्ज़ी बना रही थी, तो इधर पालक बिल्कुल ठंडा हो गया था, तो हम इसको मिक्सी में ग्राइंड कर लेंगे। पानी बिल्कुल भी ऐड ना करेंगे क्योंकि पाले, पालक में जो है पानी ऑलरेडी होता है ना। तो यहाँ मैंने पालक को अच्छे से ग्राइंड कर लिया, यहाँ मैं आटा ले ली हूँ और इन सब पालक को ही डाल करके अच्छे से गूंद लूँगी, पानी बिल्कुल भी नहीं डालिएगा। अगर आटा ज़्यादा क्वांटिटी में और पालक आपका कम लग रहा है तो अगर पानी की ज़रूरत हो तभी ऐड करिएगा, वैसे पानी मत डालिएगा। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा नमक डाल दिया और थोड़ा सा घी डाल दूँगी। आप घी के जगह पे ऑयल वगैरह भी यूज़ कर सकते हैं। इससे क्या होगा कि आटा जो है बहुत सॉफ्ट डो तैयार अच्छा होगा और रोटी बहुत खिले खिले बनेगी आपके। अब हम इन सबको आराम से मिक्स करेंगे, धीरे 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 मिक्स करेंगे। और यहाँ पे अगर लगे कि पानी की ज़रूरत है तो आप पानी ऐड कर सकते हैं। बहुत ही सॉफ्ट डो तैयार हुआ है हमारा आटा का, देख सकते हैं। आप इनसे चाहे तो पूरी, पराठा या रोटी कुछ भी बना सकते हैं अपने मूड के अकॉर्डिंग, जो आपका दिल करे खाने का। मैं तो सिंपल रोटी ही बनाऊंगी। तो यहाँ देखिए आटा गूंथते गूंथते इधर सब्ज़ी भी मेरी बन के तैयार हो गई है।
तो देखें आप लोग, देखा ना वीडियो में कि कितनी इजी रेसिपी आलू की मैंने आप लोगों से शेयर की। आप लोग एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। तो चलिए सब्ज़ी भी बन के रेडी हो गई है, तो अब फटाफट मैं रोटी बना लूँगी। ये सेकंड टाइम मैं पालक की रोटी बना रही हूँ। एक बार मैंने बहुत काफ़ी पहले बनाया था, मुझे याद भी नहीं है। तो मेरा दिल किया कि चलो आज बना लेते हैं। मेरे हस्बैंड पालक सुबह सुबह उठा करके ले आए थे, तो पहले तो पालक आलू बनाने का मेरा मूड हो रहा था कि बना लूँ बना लूँ, बट दो दिन पहले मेरे हस्बैंड ने पालक आलू खाया था, तो इसीलिए मैं सोची कि नहीं चलो कुछ नई रेसिपी बनाती हूँ। तो सोची कि चलो पालक की रोटी ही बना देती हूँ। मेरे हस्बैंड को ना पूरी पराठा बिल्कुल भी पसंद नहीं, बिल्कुल भी पसंद नहीं। मैं कभी बना भी देती हूँ पराठा ना तो वो चिढ़ने लगते कि क्यों बना दिया, रोटी ही सादी बनाया करो। पता नहीं उनको रोटी ही बहुत ज़्यादा पसंद आती है। तो मैंने यहाँ रोटी ही बनाया। मेरा तो मन कर रहा था कि पराठा बना दूँ, बट मेरे हस्बैंड ने बोला कि नहीं नहीं रोटी ही बना दो, रोटी ही बेटर है, क्योंकि उनको पूड़ी या पराठा वगैरह में तेल घी यूज़ होता है, उनको बिल्कुल भी पसंद नहीं है। आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि आप लोग के हस्बैंड पूरी या पराठा खाते हैं या नहीं खाते, या उनको भी मेरे हस्बैंड की तरह रोटी ही पसंद है। मुझे तो पराठा बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत अच्छा लगता है। मैं जब रोटी बनाती हूँ तो मैं लास्ट में पराठा एक ज़रूर अपने लिए बनाती हूँ, मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है। तो बस बन गई हमारी खिली खिली पालक की रोटियाँ। तो अब मैं अपने हस्बैंड को नाश्ता दूँगी और मैं भी नाश्ता कर लूँगी, क्योंकि टाइम काफ़ी ज़्यादा हो गया है, दस बज गए हैं। सुबह सुबह मैं सारा सामान निकालने में लग गई थी, उठी थी तो पहले सोची कि एक बार सामान निकाल देती हूँ, नहीं तो फिर लेबर्स लोग आ जाएंगे तो बीच में नाश्ता बनाते बनाते छोड़ करके सामान निकालना तो थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो इसीलिए मैंने ना क्या किया कि सारा सामान पहले उठ करके निकाल लिया, उसके बाद इत्मीनान से नाश्ता बनाया। तो टाइम काफ़ी हो गया है, तो अभी मैं जा रही हूँ नाश्ता देने के लिए हस्बैंड को, और वहीं मैं भी बैठ करके नाश्ता कर लूँगी। मुझे भी भूख ज़ोरों की लगी है। तो यहाँ मेरी बेटी नाश्ता देख करके काफ़ी खुश हो गई है और देख सकते वो एक्साइटमेंट के कारण मुझे बोल रही है कि मम्मा मुझे खिला दो, बार बार बोल रही है मम्मा मुझे खिला दो। तो मैं उसको भी अभी नाश्ता दूंगी। तो बस कुछ ऐसा ही मेरा मॉर्निंग का आज का रूटीन रहा। तो आपको वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर लीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा। मैं फिर मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.